राधे राधे। Trinetra Bhagya में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आचार्य पुष्पेंद्र शास्त्री। आज हम बात करेंगे तुला राशि को लेकर। तुला राशि 2023 में कैसी रहने वाली है, तुला राशि का संयोग क्या है, तुला राशि वाले जातक इस समय ऐसा क्या करें जिससे उनको लाभ हो, या उनके जीवन में कौन से ग्रह गोचर हैं, किस महीने में उनको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। ध्यान दीजिए, तुला राशि विशेष रूप से इस समय अपने गोचर ग्रह के द्वारा, शुक्र के द्वारा, अपने स्वामी शुक्र के द्वारा, गुरु के द्वारा और शनि के द्वारा उपलब्धि प्राप्त करेगी। लेकिन व्यापार क्षेत्र में आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। व्यापार अगर आप नया करना चाह रहे हैं तो बिल्कुल ना करें। पुराना जो व्यापार आप चला रहे हैं उसी पर ध्यान दें, उसी को आगे बढ़ाएं। अगर आप नौकरी कहीं कर रहे हैं, उस नौकरी में आप परेशान हो गए हो, सीनियरों से परेशान हो गए हो, या कोई ऐसा कार्य जो आपकी समझ में नहीं आ रहा है, उसे शांतिप्रद बैठ करके सुलझाएं, समझें। क्योंकि ये समय फर्स्ट में जो आपका जनवरी, फरवरी और मार्च, ये 3 महीने तुला राशि के मध्यम रहने वाले हैं। इनमें आपको परेशानियां आ सकती हैं। उसके बाद दिसंबर तक आपका जीवन सफल रहेगा, कोई भी परेशानी नहीं आएगी। इसी के साथ साथ आपके कैरियर का, आपके व्यवसाय का, आपके नौकरी का विशेष ध्यान रखते हुए उस पर नीतिज्ञ अपना फोकस रखें, ध्यान दें। शुरुआत में जैसा आप करते थे वैसा ही आप पीछे करें। कहा जाता है first impression is the last impression. जो हमने पहले अच्छा किया, अगर हम उसे अब अच्छा करेंगे तो बीच वाला जो समय है उसको लोग भूल जाएंगे। इसीलिए आपका जीवन सफल होगा। व्यापार क्षेत्र में मन लगाएं, व्यापार क्षेत्र से कुरीतियों को दूर करें। अगर आपके व्यापार क्षेत्र में कुरीति हैं तो उनको आप दूर करें, जिससे आपका मन व्यापार क्षेत्र में लगे। तुला राशि वाले जातक 2023 में नौकरी करने वाले जो जातक हैं, जिनको नौकरी मिल गई या जो नौकरी खोज रहे हैं, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। घर से दही खा करके आप जाइए, आपको नौकरी निश्चित मिल जाएगी। ये समय आपका बहुत अच्छा चल रहा है, क्योंकि शनि शुक्र का मित्र है और दोनों मित्र एक साथ होने के साथ साथ आपके जीवन को सफल बनाने में निश्चित लगेंगे, क्योंकि आपका स्वामी शुक्र है और शुक्र जब तुला का स्वामी है तो वो आपके जीवन में दुख नहीं आने देगा।
मार्च के महीने के बाद आपके जीवन में चार चांद लगते चले जाएंगे। आपका जो कैरियर है, आपका जो व्यवसाय है, आपकी जो नौकरी है, उसमें आपको प्रमोशन मिलना, वृद्धि होना, उन्नति होना स्वाभाविक है। बात करेंगे स्वास्थ्य को। आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा? तो तुला राशि वाले जातकों का स्वास्थ्य नरम गरम हो सकता है, क्योंकि यात्रा आपको लंबी करनी पड़ सकती है। लंबी यात्रा के साथ आप विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा कि लंबी यात्रा जब आप करेंगे तो उसमें भी आपका स्वास्थ्य गड़बड़ हो सकता है, क्योंकि खान पान बदलता है, पानी बदलता है, तो स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव आएगा। चिंता की कोई बात नहीं है, कोई बड़ी बीमारी का आगाज नहीं है, लेकिन स्वास्थ्य नरम गरम होने के कारण क्रोध का वास आपके जीवन में हो सकता है। मित्र आपसे दूर जा सकते हैं। परिवार का सहयोग आपको मिलेगा। परिवारीजन आपकी हर बात का सम्मान करेंगे, समझेंगे और आपके हर कार्य को आगे बढ़ाने में आपकी सहायता करेंगे। इस समय स्वास्थ्य के प्रति आप थोड़े चिंतनीय जरूर होंगे, लेकिन बड़ी कोई ऐसी दिक्कत नहीं आने वाली है कि आपका स्वास्थ्य खराब हो जाएगा। तुला राशि वाले जातकों का सहयोग एक विशेष रूप से अच्छा बन रहा है और वो अपने किसी भी कार्य में अपने परिवारजनों का सहयोग लेकर आगे बढ़ें तो उन्हें सफलता अवश्य मिलेगी। तुला राशि वाले जातक जो शादी के लिए योग्य हैं, उम्र हो चुकी है, चाहे वो बेटी है या बेटा है, शादी करने के लिए तत्पर हैं, तो इस समय उनका विवाह के योग खुले हुए हैं, विवाह हो जाएगा और कोई भी परेशानी उनके दाम्पत्य सुख में नहीं आएगी। लेकिन ध्यान दीजिए, अपने पितरों का विशेष रूप से ध्यान रखें, पितरों की पूजा कराएं, पितरों को स्थान दें और पितृ का आप निश्चित ध्यान रखेंगे तो आपके ये कार्य सफल होंगे। संतान सुख आपको मिलेगा। संतान सुख में अब तक अगर परेशानी है तो वो दूर होगी, आपसी समझ से ही वो दूर होगी, जिससे संतान आपका आदर करेगी, सम्मान करेगी और आपके जीवन में खुशियां आ जाएंगी। वाहन आदि का सुख मिलेगा। देश विदेश से शुभ समाचार आपको मिल सकता है। आपका कोई मित्र, सखा कोई भी बाहर रहता है, अच्छी खबर आपको दे सकता है, नौकरी की खबर आपको दे सकता है, शुभ समाचार देश विदेश से आपको मिलेगा। अपने आप को सामर्थ्य बनाने के लिए आप विशेषकर इस समय बहुत ही अच्छा समय आपका है, आप चल सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, आपको उपलब्धि प्राप्त होंगी।
देश विदेश के शुभ समाचार सुनकर हर्ष होगा, प्रसन्नता होगी, खुशी होगी और आगे चल करके आप भी अपना नाम रोशन करेंगे। मान प्रतिष्ठा सम्मान बढ़ेगा, लेकिन ध्यान दीजिएगा व्यर्थ भ्रमण से बचें। अगर आपको कहीं जाना है तो अगर जरूरी है तो ही जाएं, फालतू में भ्रमण ना करें, इधर उधर ना जाएं। वाहन आदि अगर आप चलाते हैं सावधानी से चलाएं, क्योंकि दुर्घटना होने के संयोग दिखाई दे रहे हैं। और इसी समय आप अगर इन चीज़ों को सतर्क रहेंगे तो आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां बढ़ जाएंगी, आपका जीवन खुशमय हो जाएगा। आपको करना क्या है, माता रानी के मंदिर में जाना है। अगर प्रतिदिन जा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो 43 दिन तो आपको जाना ही जाना है। उसके सामने जाकर के घी की जोत जलानी, माता की आरती करनी और अपने घर आ जाओ। फिर आप देखो कि माता रानी की कृपा आपके ऊपर कैसी बरसती है, माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बरसेगी और आपका कार्य सफल होगा। वृश्चिक राशि 2023 में कैसी रहने वाली है, वृश्चिक राशि का सहयोग कैसा होगा, वृश्चिक राशि वाले जातक अपने जीवन में क्या उपलब्धि प्राप्त करेंगे, वृश्चिक राशि का इस समय कैसा गोचर रहने वाला है, क्या कार्य करने चाहिए और क्या नहीं करने चाहिए, इन सब बातों पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। आपको भी अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या है, कोई राशि के बारे में पूछना है, कुंडली के बारे में पूछना है, हमसे मिलना है, कांटेक्ट करना है, तो आप हमारे इन नंबरों पर जो आपके टीवी स्क्रीन पर हैं, इन पर आप कॉल कर सकते हैं, जान सकते हैं अपने बारे में, परिवार के बारे में, आपकी राशि क्या कह रही है इस साल। आपको अगर समझ नहीं आ रहा है तो भी आप हमारे से कॉल करके जान सकते हैं। तो बात करेंगे वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि का स्वामित्व मंगल करता है, लेकिन मंगल हमारा किस स्थिति में बैठा हुआ है, मित्र के घर में, शत्रु के घर में है, या उच्च के घर में है, या नीच की राशि पर है, वो विशेष ध्यान देना होता है। तो इस समय मैं आपको बता दूं कि आपकी जो वृश्चिक राशि है वो थोड़ी सी कष्टप्रद हो सकती है। अगर मैं स्वभाव की और स्वास्थ्य की बात करूं तो आपका स्वास्थ्य ढीला रहेगा, आप बीमार हो सकते हैं। और आपको बीमारियां भी कौन कौन सी जो खून से रिलेटिव हो, जैसे शुगर, ब्लड प्रेशर, आपका एलर्जी जैसी समस्याएं, ऐसी समस्याएं भी आपको आ सकती हैं। 2023 में स्वास्थ्य खराब रहने के साथ साथ स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाएगा।
थोड़ा सा वाणी पर संयम रखें, क्रोध पर नियंत्रण करें, वो शब्द बोलें जो आपको अच्छा लग रहा है। आपको जो अच्छा नहीं लग रहा है उस शब्द को किसी और के साथ बिल्कुल ना बोलें, नहीं तो झगड़े होने की संभावना बन जाती है। वृश्चिक राशि वाले जातक मंगल के स्वामित्व के साथ साथ शनि की दृष्टि के कारण आपके जीवन में ये समस्याएं आएंगी। पैरों में भी दर्द बढ़ सकता है, कमर का दर्द बढ़ सकता है, पेन क्रियाज आपकी बड़ी हो सकती है। इसके कारण आपके जीवन में ये सुख सुविधाएं दूर होकर के कष्ट आने वाला है। वृश्चिक राशि वाले जातकों का कुछ समय अप्रैल मई, 22 अप्रैल से लेकर के अग्रिम जो समय है वो आपका अच्छा रहेगा, लेकिन अक्टूबर नवंबर में भी आपको इन चीज़ों का सामना करना पड़ सकता है। बात करेंगे व्यापार क्षेत्र की, तो व्यापार क्षेत्र अगर आप कोई भी व्यापार करते हैं, आपकी कुंडली के निहित है, तो उसकी अलग एक छवि होती है। लेकिन इस समय आपके व्यापार में थोड़ा उतार चढ़ाव बना रहेगा, जिससे मानसिक चिंता बढ़ सकती है। आप जिस भी व्यापार को करते हैं उसमें थोड़ा सा उतार चढ़ाव आएगा और उस उतार चढ़ाव के कारण आपके मनोविकृति बिगड़ सकती है। ध्यान दें, संयम रखें, क्रोध पर संयम अवश्य रखें, क्रोध ना करें, गुस्सा ना करें, क्योंकि अगर आप क्रोध करेंगे तो हो सकता है आपके कार्य बनते हुए भी बिगड़ जाए। 2023 आपके लिए बहुत अच्छी चीज भी लेके आ रहा है। जब ग्रह परिवर्तन होता है तो आपको और भी उपलब्धियां प्राप्त होती हैं, और वो उपलब्धि है कि आप अपने समाज में, अपने घर में, परिवार में अच्छी प्रतिष्ठा प्राप्त करेंगे। समाज के लोग भी आपका आदर करेंगे। 2023 पूरा वर्ष आपके लिए स्वास्थ्य को छोड़ करके सभी कार्यों में विशेष लाभकारी रहेगा। जो बच्चे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनका तो बहुत अच्छा चांस है, उनको सफलता प्राप्त होगी। लेकिन जो नौकरी कर रहे हैं उनकी नौकरी में अवरोध पैदा हो सकता है, रुकावटें आ सकती हैं, नौकरी में मतभेद बन सकता है। अब वो आपके सीनियरों से भी बन सकता है, जूनियरों से भी बन सकता है। ये सब बातें आप अपने आप देखें कि हमारा किसके साथ है, और उस समय आप अपनी वाणी पर और क्रोध पर दोनों पर संयम रखें।
आपका कैरियर बहुत अच्छा होने वाला है। धन भाव की कमी नहीं रहेगी। उतार चढ़ाव अवश्य जीवन में चलेगा, व्यापार में भी उतार चढ़ाव चलेगा, नौकरी में भी चलेगा, लेकिन धन की कमी नहीं आएगी। धन की कमी आपके जीवन में नहीं आएगी, जिससे आप अच्छा कार्य कर सकते हैं। धार्मिक कार्यों से आप अलग होंगे। धार्मिक कार्यों की तरफ रुचि आपकी बहुत कम है, लेकिन प्रतिभाशाली बनेंगे, स्वावलंबी होंगे और अपने आप को सक्षम बनाने का प्रयास करेंगे। आपका जो क्षेत्र है, वृश्चिक राशि वाले जातक अपने क्षेत्र में बहुत अच्छे सामाजिक कार्यों के लिए भी जाने जाते हैं। आप अपने क्षेत्र में सामाजिक कार्यों में संलग्न हैं और उन्हीं के साथ साथ आपको लोग चाहते भी हैं। 2023 में आप जहां भी जाओगे अपनी कोई ना कोई छवि अवश्य छोड़कर आओगे, जिससे लोग आपको याद करें। आपके मन में एक प्रश्न रहता है कि मैं जहां भी जाऊं वहां लोग मुझे याद करें। वृश्चिक राशि वाले जातक धन आगमन के रास्ते जितने इनके सरल हैं, जितने इनके सुलभ हैं, उसी प्रकार इनके खर्चे भी ऐसे ही हैं। तो खर्चों पर भी आप नियंत्रण रखें, अधिक फालतू के खर्चे ना करें, यात्रा से बचें। अगर आपको कहीं दूर लंबी यात्रा करनी है, कार्य के क्षेत्र में करनी है, आप कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। सुबह जाकर के शाम को अगर आप वापस लौट के आ रहे हैं वो भी आप कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन अगर आप कोई ऐसी चीज जो आपको कष्टकारी हो और उसकी यात्रा करने के लिए आप जा रहे हैं, यार दोस्तों के साथ आप यात्रा करने जा रहे हैं, तो वो यात्रा आपके लिए कष्टकारी हो सकती है। तो यात्रा का जो विचार आपके मन में है उसका आप त्याग कर दें। अभी यात्रा ना करें, आगे समय आएगा यात्रा भी की जाएंगी, लेकिन इस समय यात्रा को त्याग दें। वाहन आदि का सुख आपको प्राप्त होगा। आपके मन में चल रही योजनाएं जो बहुत पहले से चल रही हैं, अब तक पूरी नहीं हुई, वो योजनाएं अब पूरी होंगी। जो आपके मन में पहले से योजनाएं चल रही हैं वो इस समय पूरी होने वाली हैं, क्योंकि इस समय गुरु का आशीर्वाद सदा आपके ऊपर है। गुरु ग्रह आपके आशीर्वाद को बढ़ाता है, आपके कैरियर को बढ़ाता है, आपके बिजनेस को भी बढ़ाता है, आपके स्वास्थ्य को भी अच्छा रखता है। पूर्ण आशीर्वाद गुरुदेव का है और वो आपको अक्टूबर, जुलाई से लेकर अक्टूबर के बीच में बहुत कुछ धन कुबेर के जो दरवाजे हैं वो खुलने वाले हैं। आप जितना चाहे कमा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको संयमित रहना पड़ेगा।
इसी के साथ साथ अगर आप चाहते हैं आपके कार्यों में जो रुकावट आ रही है वो दूर हो, तो वो भी संभव है। वृश्चिक राशि वाले जातक दिल के साफ अवश्य होते हैं। इनके अंदर जो बात होती है मुंह पर भी वही बात होती है, कपटी नहीं होते। लेकिन इस समय 2023 में इनका जो भाग्य है वो इनके जीवन का साथ नहीं दे रहा है, इनकी जवान का साथ भी नहीं दे रहा है। उसके कारण लोग आपको झूठा साबित करने में लगे रहेंगे, शत्रु षड्यंत्र रचने में लगे रहेंगे, लेकिन आप अपने जीवन को सफल बनाने के लिए आगे बढ़ते रहिएगा। अवरोध आते हैं, अवरोध में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप निरंतर आगे बढ़िए जिससे आपकी आ रही परेशानियां दूर हों। वृश्चिक राशि वाले जातक अगर संतान सुख की प्रार्थना कर रहे हैं तो आपको मैं बता दूं, पुत्र कामेष्टि यज्ञ कराने के बाद ही संतान सुख प्राप्त होगा। घर में पितृदोष भी बन सकता है, ऐसा संयोग आपकी कुंडली बता रही है, राशि बता रही है कि इस समय आपके घर में पितृदोष भी बन सकता है और पितृदोष के कारण आपके बनते हुए कार्य बिगड़ सकते हैं। और ये समय आपका मई और जून का हो सकता है। मई जून में ये समस्याएं आ सकती हैं, लेकिन आप धैर्य से काम लें, धैर्य को साथ में रखें, आपका कार्य जरूर सफल होगा। विवाह के लिए जो योग्य बच्चे हैं, जिनकी उम्र विवाह की हो गई है, विवाह हो नहीं रहा है, ऐसी कुछ समस्याएं और भी आपकी बनी हुई हैं, तो उसके लिए भी आप चिंता बिल्कुल ना करें। थोड़ा समय इंतजार करें, आपके वो रास्ते भी अपने आप खुल जाएंगे। कोई भी परेशानी, कोई भी दिक्कत आपके जीवन में नहीं आएगी। वृश्चिक राशि वाले जातक हनुमान जी को इष्ट मानते हैं और हनुमान जी की ही प्रार्थना से, उनकी ही सेवा से आप अपने आप को आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं और वास्तविक रूप से हनुमान जी ही आपके इष्ट कहलाते हैं। तो हनुमान जी की कृपा आपके ऊपर बरसेगी और अगस्त के महीने में आपको और भी लाभ होने के आसार हैं, आपके रास्ते खुल जाएंगे, परिवारजनों का आपको सहयोग मिलेगा। वाहन, प्रॉपर्टी आदि आप क्रय विक्रय करना चाहते हैं तो वो भी समय आपका नज़दीक है। आप 2023 में वाहन आदि का क्रय विक्रय कर सकते हैं, प्रॉपर्टी का क्रय विक्रय कर सकते हैं। पैतृक प्रॉपर्टी में चला आ रहा विवाद भी सुलझेगा, भाइयों में प्रेम होगा और विशेष प्रेम होगा। और इसी के साथ साथ आप अपने जीवन को, जीवन लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं।
कैरियर को आगे बढ़ाने के लिए आपके लिए जो करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है कि हर मंगलवार के दिन गाय के घी में हनुमान जी पर चोला चढ़ाएं। आप ज़्यादा दिन नहीं चढ़ा सकते तो कम से कम 9 मंगलवार तो आप चढ़ाएं, जिससे आपका जो अवरोध हो रहा था वो नहीं होगा। जब चोला चढ़ाएं, प्रतिदिन हनुमान चालीसा, हनुमाष्टकम, शिवाष्टकम इनका आप पाठ करें, संकट मोचन का पाठ करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। बजरंग बाण का पाठ करने से भी आपको लाभ मिलेगा। गोपाल सहस्त्रनाम का पाठ करने से संतान सुख प्राप्त होगा। नियम से करें। अब नियम क्या है? एक घी की जोत लगाएं। घी की जोत लगाने के बाद आसन कंबल का लें और उस पर बैठ कर के भगवान की पूजा करें, इससे आपको लाभ होगा। और 3 चीजों से आपको विशेष बचना है, वो क्या नहीं करना है ध्यान दीजिए। देर रात तक ना जगे रहें और सुबह जल्दी उठ जाएं। ये दैनिक क्रिया में आप डाल लीजिए कि 10 बजे को आप शयन करना है और 5 बजे आपको सुबह उठ जाना है। ये आपके लिए बेहद लाभकारी होगा। वृश्चिक राशि वाले जातक हनुमान जी की सेवा करते हुए, हनुमान जी की सेवा करते हुए अपने कार्यों को करें, लेकिन किसी का दिल ना दुखाएं, किसी पर प्रताड़ना ना करें। किसी को प्रताड़ित करोगे तो आपका कार्य बिगड़ सकता है, संभावना हीन हो सकती है और आपको कष्ट प्राप्त हो सकता है। और तीसरा कार्य जो नहीं करना है वो ध्यान दीजिएगा, मेन कार्य है, बहुत अच्छा है कि आपको किसी का अपमान नहीं करना, जैसे माता पिता, गौ, ब्राह्मण, इनका तो भूलकर अपमान मत करना। अगर इनका आपने अपमान किया तो मान लीजिए आपको भगवान भी नहीं बचा पाएगा। इसीलिए आप अपनी राशि को उज्जवल बनाएं, अपने जीवन को सफल बनाएं और इन विशेष बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपके जीवन में आ रही सभी समस्याएं दूर होंगी। धनु राशि 2023 में कैसी रहने वाली है? धनु राशि के जातकों को क्या फल प्राप्त होंगे, क्या नुकसान हो सकता है, ऐसे कौन से कार्य हैं जो हम करें जिससे हमें लाभ हो, या ऐसे कौन से कार्य हैं जिन्हें हम ना करें जिससे करने पर हमें हानि हो सकती है। इन्हीं सभी बातों पर हम आपसे आज बात करेंगे। अगर आपको अपने बारे में, अपने परिवार के बारे में, राशियों के बारे में, कुंडली के बारे में अगर जानना है तो आप हमारे इन नंबरों पर कॉल कर सकते हैं, जान सकते हैं। सभी विषम परिस्थिति हो या सम परिस्थिति हो, किसी के बारे में भी आप जान सकते हैं। नौकरी, व्यापार, वाणिज्य, कोई भी समस्या हो, आप इन नंबरों पर कॉल करके हमसे जुड़ सकते हैं।
तो ध्यान दीजिएगा, जो बात करने वाले हैं हम धनु राशि को लेकर कि धनु राशि 2023 में क्या फल देने वाली है। धनु का स्वामित्व गुरु करता है और गुरु अपने आप में इस समय मंत्री पद पर होने के कारण एक विशेष महत्व आपकी जीवन में घोलेगा, विशेष अच्छा रस आपको प्राप्त होगा। आपका स्वभाव निष्ठावान बनेगा, नीतिज्ञ आप रहेंगे और अपने व्यवहार से, स्वभाव से सामने वाले को लुभा लेंगे, मोहित कर लेंगे। आपके चेहरे पर चंद्रमा के समान तेज होने की संभावना है। जैसे सामने वाला आपको देखे तो वो आपसे तुरंत मोहित हो जाए, अर्थात आप किसी से कोई काम की कहें तो उस कार्य को वो तुरंत कर दे, मना ना करे। ऐसा सहयोग अब की बार आपकी राशि में बन रहा है। 2023 में आप कोई भी आयाम पर चढ़ सकते हैं। आपके व्यवहार को देखकर, आपके स्वभाव को देखकर बहुत लोग आपसे जुड़ने की चेष्टा करेंगे और जुड़ेंगे। और जब ये लोग आपसे जुड़ेंगे तो एक कहावत है, सुर नर मुन सब की यही रीति, स्वार्थ लाग करई सब प्रीति। अर्थात वो अपने स्वार्थ के लिए आपसे जुड़ेंगे, लेकिन आपका नुकसान भी नहीं कर सकते और ना करने की वो चेष्टा करेंगे। धनु राशि वाले जातकों का व्यवहार इतना अच्छा होगा कि वो अपने शत्रु को भी अपना मित्र बनाने में सक्षम होंगे। अनेक प्रकार की बाधाओं को हंसते हंसते आप दूर कर सकते हैं। बात करते हैं कैरियर की। आपका कैरियर 2023 में क्या आपके लिए लाभ दिलाने वाला है, क्या आपको नुकसान दिलाने वाला है? तो कैरियर के बारे में अगर बात करें, गुरु स्वामित्व के कारण आप अनेक कार्यों में सुशोभित होंगे और आपके लिए ये समय टीचिंग लाइन के लिए विशेष शुभ है। अगर विद्यार्थी टीचर बनने के स्वप्न लेके बैठे हुए हैं, अध्यापक बनना है, एग्जाम अगर है तो आप दे दीजिए, 2023 में आप अध्यापक बन जाएंगे, आपको लाभ मिलेगा। लेकिन इनके साथ ऐसा नहीं है कि कुंडली में है, राशि में है तो हम लग जाएंगे। कर्म पर विशेष ध्यान देना है, पढ़ाई करनी है, मेहनत करनी है, तभी तो कार्य सफल होंगे, उससे पहले तो नहीं हो सकते। तो जब तक आप कर्म नहीं करेंगे, मेहनत नहीं करेंगे, लाभ नहीं मिलेगा। और वही चीज आपके स्वभाव में 2023 में समाहित होने वाली है।
व्यापार क्षेत्र अगर आप करते हैं, आपका व्यापार क्षेत्र बहुत अच्छा होगा। व्यापार में चार चांद और लग जाएंगे, अर्थात मनोवृत्ति आपकी अच्छी होगी और व्यापार उठता चला जाएगा। लाभ होगा, कई प्रकार से आपको लाभ प्राप्त होने वाला है। व्यापार की आस्था और बढ़ेगी। नए व्यापार के आयाम, साधन आपको प्राप्त हो सकते हैं, या कुछ लोग अपना व्यापार बंद करके अगर जाने वाले हों, वो आप धनु राशि वाले जातकों को अपना सर्वस्व सौंप कर जा सकते हैं। ये ध्यान रखना। आप अगर नया व्यापार करने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल शुरू कर सकते हैं, कोई भी रुकावट आपके नए व्यापारों में नहीं आएगी। आप अगर चाहते हैं कि आपका कार्य सफल हो तो आप इस समय आपका जो ग्रह गोचर है वो बहुत अच्छा है। आप आगे बढ़ें, कर्म करें, आपकी सफलता आपके कदम चूमेगी। आप अगर नौकरी करते हैं तो नौकरी के क्षेत्र में आपको प्रमोशन चाहना है, प्रमोशन मिलेगा। ट्रांसफर आप चाहते हैं, ट्रांसफर भी मिलेगा। इच्छित जगह पर आप अपनी नौकरी ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी इस समय 2023 में आपको फायदेमंद रहेगी। जहां भी आप नौकरी करने जाएंगे वहां लोग आपके व्यवहार को देखकर, स्वभाव को देखकर अपने हो जाएंगे। अपनत्व जैसा प्रेम आपको मिलेगा। स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा। यात्रा बड़ी होंगी। घर में मंगलोत्सव कार्य होंगे, मंगल कार्य होंगे जिससे आपका धन खर्च होगा। हर्षोल्लास उमंग आपके जीवन में बनी रहेगी। घर में सांस्कृतिक कार्य, मांगलिक कार्यों को देखकर भी मन प्रसन्न रहेगा। माता पिता का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। धार्मिक कार्यों में बढ़ चढ़ करके आप हिस्सा लेंगे। मान प्रतिष्ठा सम्मान आपका बढ़ेगा और कई प्रकार से आपके धन आगमन के आयाम दिखाई दे रहे हैं। आप कई रास्तों से धन कमाने में सक्षम बनेंगे। इसी के साथ साथ आप अगर वैवाहिक जीवन को लेकर चिंतित थे, हैं नहीं, चिंतित थे पहले, तो उस समय आपका गृह कलेश बढ़ा हुआ था, वो अब खत्म होने वाला है। अगर आपके बीच में कोई कोर्ट केस चल रहा है उसमें भी आपको विजय प्राप्त मिलेगी।
विजय प्राप्त होगी और उसी से आपका वर्चस्व बढ़ेगा, सम्मान बढ़ेगा, क्योंकि आप किसी भी कार्य को गलत तरीके से नहीं करते हैं। आपकी समझदारी आपके साथ है, आप कर्तव्यनिष्ठ हैं। धनु राशि वाले जातक 2023 में अपनी फैमिली के साथ, परिवार के साथ समय सब जो है वो व्यतीत करेंगे। अधिक समय आप परिवारजनों को देंगे, पत्नी बच्चों के साथ आप अधिक समय व्यतीत करेंगे और इसी के साथ साथ आपको यात्रा करनी पड़ सकती है। यात्रा आपकी सुमंगल रहेगी। आप यात्रा करने कहीं जा रहे हैं, कहीं दर्शन करने किसी देवता के जा रहे हैं, किसी धाम में आप जा रहे हैं, मथुरा, वृंदावन, वैष्णो देवी, जहां भी आप जा रहे हैं, आपके नए आयाम, नए रास्ते खुलेंगे। प्रभु आपकी मनोकामना सुनेगा। पारिवारिक कलेश आपका शांत होने वाला है और यही कारण है कि जब परिवार में कलेश होता है तो मां लक्ष्मी रूठ जाती है, लेकिन इस समय आपका परिवार का जो कष्ट है वो दूर होकर के मां लक्ष्मी की कृपा आपके घर पर बरसेगी। तो ये समय आपके लिए बहुत कुछ लेकर के आया है। 2023 आपके लिए खुशियों का सागर लेकर के आई है, उपलब्धियों का सागर लेकर के आई है। आप बात करेंगे संतान सुख को लेकर। अगर आप संतान सुख चाहते हैं तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है। संतान के प्रति मधुरता बढ़ेगी और संतान का भी आपके प्रति प्रेम बढ़ेगा। संतान सुख आपको मिलेगा। पुत्र पुत्री आपका सब इज्जत करेंगे, मान सम्मान करेंगे, आपको सम्मान देंगे। पुत्र वधू भी आपको सम्मान देगी। और जो जातक चाहते हैं मेरे संतान उत्पन्न हो, उनके भी मनोइच्छित संतान उत्पन्न होने के योग बन रहे हैं। अति शीघ्र योग है। आप प्रभु का नाम लें और अपने जीवन को सफल बनाएं। भगवान की भक्ति से ही आप सार्थक हो सकते हैं। जिन जातकों के विवाह में देरी हो रही है, विलंब हो रहा है, लोग आते हैं, देखकर चले जाते हैं, रिश्ता नहीं बन पाता है, तो धनु राशि वाले जातक ध्यान दीजिएगा कि अब तक आपके साथ ऐसा ही सब कुछ हो रहा था, लेकिन अब जल्दी से जल्दी अति शीघ्र आपके रिश्ते बनने वाले हैं और आपका विवाह संपन्न होगा। जिस कन्या से आपका विवाह होगा या जिस पुरुष से आपका विवाह होगा वो एक सुयोग्य परिवार से होगा, लेकिन विवाह करने से पहले कुंडली का मिलान अच्छी तरह से कर लें। प्रेम वशीभूत होकर कोई भी गलत कार्य आप ना करें, वो आपको नुकसान दे सकता है।
कोई भी ऐसा कर्म आप ना करें जो आपको गलत लगे, जिससे भी आपको नुकसान हो सकता है। अब आपको करना क्या है? आपको गुरु गीता का पाठ करना है या विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें, या आप केले की जड़ में थोड़ी सी हल्दी, चने की दाल और गुड़ तीनों चीज चढ़ाकर थोड़ा घी का जोत वहां उनके पास जला करके, अगर आरती आती है तो आरती बोल करके, नहीं आती है तो भगवान का ध्यान करके जोत जलाकर प्रणाम करके आप इस कार्य को करेंगे तो जो भी रुकावट अगर ग्रह के गोचर में आएंगी वो भी शांत हो जाएंगी और आपका जीवन सुमंगल होगा, आपका जीवन सफल होगा। धनु राशि वाले जातक अपने जीवन को सफल बनाना चाहते हैं तो दो कार्य बिल्कुल ना करें। किसी की झूठी गवाही बिल्कुल ना दें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको महातामिश्र नरक में जाना पड़ेगा। बनते हुए कार्य आपके बिगड़ जाएंगे। और दूसरा कार्य, किसी भी पर स्त्री की तरफ गलत दृष्टि से ना देखें, पर स्त्री गमन भूल कर ना करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके जीवन में जितना लाभ है उतना नुकसान होने की संभावना बनेगी और आपका जीवन नरकगामी हो जाएगा। इसीलिए जो नियम आपको बताए गए उन नियमों के द्वारा आपकी राशि श्रेष्ठ है और इस समय धनु राशि का बहुत अच्छा सहयोग आपके जीवन में उन्नति लेकर आ रहा है। 2023 में आप बहुत कुछ प्राप्त करेंगे। नाम, मान, प्रतिष्ठा, सम्मान, यश, वैभव सब कुछ आप प्राप्त करेंगे। नए नए व्यापार के आयाम आपके खुलेंगे, रास्ते आपके खुलेंगे, जिससे आपके जीवन में कोई भी अड़चन है वो दूर हो जाएगी, कोई भी परेशानी है वो भी दूर हो जाएगी और आप अपने जीवन को सुखमय पूर्वक अपने परिवार के साथ व्यतीत करने का समय ये बहुत अच्छा समय है। इसलिए प्रभु का ध्यान करते रहें और अपने जीवन में आगे बढ़ते रहें। सफलता आपका इंतजार कर रही है। मकर राशि 2023 में कैसी रहने वाली है? मकर राशि का स्वामी शनि, और शनि अपनी राशि पर बैठा है तो कितना अच्छा रहेगा, या अपनी राशि को देखे तो कितना अच्छा रहेगा, या कहीं से दृष्टि अपनी राशि पर दे तो कैसा रहेगा।
अब ध्यान देने वाली बात है, इस समय 2023 में मकर राशि बहुत अच्छे आयाम उठाएगी। उनका व्यापार क्षेत्र बहुत अच्छा होगा। शनि की पूर्ण कृपा मकर राशि वाले जातकों पर होगी। व्यवहार कुशल होंगे, अच्छे अपने क्षेत्र में विस्तार करेंगे, विकास करेंगे। बहुत सारी ऐसी समस्याएं जो उनके सामने अब तक अड़ रही थी वो अपने आप खत्म हो जाएंगी। मकर राशि वाले जातक मन से मजबूत होकर आगे बढ़ेंगे। मकर राशि वाले जातकों को 2023 में व्यापार क्षेत्र में बहुत उपलब्धि प्राप्त होने वाली है। मां लक्ष्मी की साक्षात कृपा आप पर बरसने वाली है। मां लक्ष्मी की असीम कृपा आप पर बरसने वाली है। धन धान्य की वृद्धि होगी, गुप्त धन प्राप्त हो सकता है, या पैतृक जो विवाद हैं वो सुलझ करके भी आपको खुशी प्राप्त होगी। अचानक धन लाभ होगा। मकर राशि वालों जातकों के लिए अचानक अकस्मात धन के रास्ते खुलेंगे, धन लाभ होगा और जो समस्याएं चल रही थी वो बिल्कुल शांत हो चुकी हैं। 2023 में जनवरी, फरवरी, मार्च और 22 अप्रैल तक आपकी जो मन पे है वो कार्य आप कर सकते हैं, आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। लेकिन 22 अप्रैल से लेकर मई और जून का पूरा महीना आप सजग रहें। वाहन आदि अगर चलाते हैं सावधानी से चलाएं। उसके बाद भी वर्ष का मध्य आपका थोड़ा सा कष्टकारी हो सकता है, लेकिन वर्ष का अंत आपको लाभकारी बना देगा। आपके ऊपर भगवान शनि की इतनी कृपा हो रही है 2023 में, इतना धन बरसेगा कि आप संभालते संभालते ही परेशान हो जाओगे। लेकिन उस धन को आप सत्कर्मों में लगाएं, अच्छे कर्मों में लगाएं, अधिकतर प्रभु भक्ति में लगाएं, जिससे वो धन शुद्ध रहे और आपके जीवन को सफल बना सके। कोई भी परेशानी, दिक्कत आपको नहीं आएगी।
अगर जो व्यक्ति नौकरी कर रहे हैं, मकर राशि वाले जातक जो नौकरी कर रहे हैं और वो चाह रहे हैं काफी समय से हमारा प्रमोशन हो जाए, तो अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, घर बैठे आपका प्रमोशन होगा। किसी से कोई अप्रोच लगाने की जरूरत नहीं है, प्रमोशन आपका पक्का है। इस समय आपकी नौकरी में भी उन्नति होगी, सैलरी बढ़ेगी और बहुत सारे योग आपको आगे ले जाने में सक्षम होंगे। अगर आप अपना काम करना चाहते हैं और या कर रहे हैं तो उस पर थोड़ा सा ध्यान दें, आपको बहुत उपलब्धि प्राप्त होगी। शांति सहयोग मिलेगा, समक्षता मिलेगी, समृद्धि मिलेगी। मकर राशि वाले जातकों के लिए विशेष फल लेकर के आया है 2023। 2023 में जो व्यक्ति अब तक स्वास्थ्य से दुखी थे, स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव था, अब उनके स्वास्थ्य में बिल्कुल भी उतार चढ़ाव नहीं रहेगा, स्वास्थ्य एकदम ठीक रहेगा, यात्रा सुमंगल होगी, यात्रा के नए साधन खुलेंगे, आप यात्रा कर सकते हैं। और विशेष रूप से एक चीज मैं आपको बता दूं, लंबी यात्रा होगी, देश विदेश जाना पड़ सकता है। व्यापार क्षेत्र में आप जाओ या नौकरी के क्षेत्र में, कैरियर को लेकर के आपको देश विदेश तक जाना पड़ सकता है। सुंदर योग आपकी कुंडली में, आपकी राशि में बन रहे हैं और इन्हीं योगों के साथ आप अपने कार्यों में विशेष शुभ कार्यों को सम्मिलित करेंगे और जब वो सम्मिलित हो जाएंगे तो आपके चार चांद आपके जीवन में लगेंगे। इन्हीं सब बातों को विशेष आप ध्यान में रखें और देखें। जो व्यक्ति सोच रहे हैं मेरा स्वास्थ्य कैसा रहेगा, तो स्वास्थ्य में किसी भी प्रकार की कोई बाधा नहीं है, कोई संकट नहीं है। आपका स्वास्थ्य मंगलमय होगा, सुखद होगा, सफल होगा। कोई भी मौसम वाली बीमारी भी आपको नहीं लग सकती। संतान के प्रति सुख आपको प्राप्त होगा। जो आप चिंतित थे संतान को लेकर कि संतान का कैरियर क्या है, वो भी आज मकर राशि 2023 में संतान के कैरियर को भी आगे बढ़ाएगी और इतना अच्छा कैरियर बनाएगी जिससे आपके जीवन में धन धान्य की वृद्धि हो, संतान सुख आपको प्रबुद्ध मिलेगा।
कई ऐसी समस्याएं जो अब तक चल रही थी वो दूर होंगी। गुप्त धन मिलने के आसार हैं। आपके जीवन में मान, प्रतिष्ठा, सम्मान ये तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। वाहन आदि का सुख आपको 100% मिलेगा। काफी समय से जो योजनाएं अधूरी हैं वो योजनाएं आपकी पूरी होंगी। अधूरे कार्य आपके पूरे होंगे। कोर्ट केस या कोई ऐसी समस्या जो आप किसी को बताने में सक्षम नहीं है वो भी आपकी ठीक होगी, आपके पक्ष में होगी। आपके कार्यों में उन्नति अवश्य आएगी और आपका जीवन सुमंगलमय होगा। इसके लिए आप विशेष आभार भगवान का व्यक्त करें कि 2023 में शनि की आपके ऊपर पूरी कृपा बरस रही है। तो इसके साथ साथ आप शनि चालीसा का पाठ करें, सरसों के तेल की जोत जलाएं तो और उन्नति आपकी होगी। व्यापार क्षेत्र सुदृढ़ होगा। विवाह के लिए जो योग्य बच्चे हैं, उम्र जिनकी विवाह की हो चुकी है, रिश्ते बन नहीं रहे हैं, अब उनको चिंता करने की जरूरत नहीं है। इस समय उनके विवाह के योग बनेंगे और आगे चल कर के उनका सारा कार्य सफल होने वाला है। शनि की ढैया आपके ऊपर अपना प्रभाव अवश्य दिखलाएगी और वो आपको शुभ कार्यों में, क्योंकि शनि मकर के स्वामी हैं तो गलत नहीं होगा। बहुत अच्छा योग आपके जीवन का बन रहा है। नवंबर और दिसंबर मास में 2023 के नवंबर और दिसंबर मास में अचानक धन लाभ होने के योग प्राप्त हो रहे हैं। उससे आपको धन लाभ होने की फुल उम्मीद है और उसी से आपकी मान प्रतिष्ठा सम्मान में वृद्धि होगी। लेकिन इसके साथ साथ आप ध्यान रखें, अभिमान को पास ना आने दें, माता पिता का सम्मान करें, गुरुजनों का सम्मान करें, अपने से बड़ों का सम्मान करें। गुरु, गौ, ब्राह्मण, इनका अगर आप सम्मान करेंगे तो आपके जीवन में चार चांद लग जाएंगे, आपका जीवन मंगलमय होगा और मकर राशि आपके जीवन में सुदृढ़ होगी, मजबूत होगी और आपके जीवन को उस लक्ष्य पर पहुंचाएगी जिसका आपने सोचा भी नहीं था। इसलिए 2023 आपके लिए बहुत खुशी का समय लेकर आ रहा है और इस खुशी के समय को व्यर्थ में ना गंवाएं।
जीवन को सफल बनाएं, कर्म को आगे बढ़ाएं और कर्म पर ध्यान दें, जिससे आपके सभी कार्य सफल हो और शत्रुओं से अवश्य बचें, षड्यंत्र से बचें, जिससे आपका जीवन मंगलमय हो। कुंभ राशि आज 2023 में कैसी रहने वाली है? 2023 में कुंभ राशि वाले जातक किस समस्या से जूझेंगे या कौन सी परेशानी उनको उठानी पड़ सकती है या फिर उनको लाभ होने वाला है, ऐसा क्या होने वाला है 2023 में? कुंभ राशि वाले जातक कितना लाभ उठा सकते हैं या कितना नुकसान उठाएंगे, इन सब बातों का प्रश्न आप सबके मन में चलते रहते हैं। आप सोचते हैं पता नहीं हमारी राशि कैसी होगी, 2023 हमारा कैसा होगा। हर व्यक्ति सोचता है कि अगला वर्ष हमारा कैसा है। हर व्यक्ति के मन में एक सोच होती है। तो मैं आज आपसे बात करूंगा कुंभ राशि वाले जातकों की। कुंभ राशि वाले जातकों का 2023 कैसा रहने वाला है, मैं यही बात करूंगा आज आपसे। तो कुंभ राशि वाले जातक ध्यान दें कि ये समय आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है, मध्यम है, बुरा भी नहीं है लेकिन मध्यम है। वर्ष का जो प्रारंभ है वो आपके लिए अच्छा है, मध्य थोड़ा सा कष्टकारी है और जो संपन्न है, एंड जो है वर्ष का, वो भी आपके लिए अच्छा है। लेकिन लास्ट दिसंबर के महीने में आपको परेशानियां हो सकती हैं। ध्यान दीजिए कुंभ राशि वाले जातक। अब बात करूंगा विस्तार से। अगर आपको अपनी राशि के बारे में जानना है, कुंडली के बारे में जानना है, अपने बारे में, अपने परिवार के बारे में जानना है, तो आप इन्हीं नंबरों पर जो आपके स्क्रीन पर चल रहा है कॉल करके हमसे जान सकते हैं, मिल सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, विशेष बात मैं आपको बताने जा रहा हूं आपके स्वभाव को लेकर कि कुंभ राशि वाले जातकों का स्वभाव मध्यम रहेगा। कभी शील स्वभाव तो कभी क्रोधित हो जाएंगे। कुंभ राशि का स्वामी शनि होने के साथ साथ उस पर शनि का असर विधिवत नहीं हो पा रहा है। इसी के कारण उनका स्थान परिवर्तन तक वो उसी अवस्था में चलेंगे, अर्थात मध्यम में रहेंगे। बहुत बड़ा लाभ नहीं होगा तो कोई नुकसान भी नहीं होगा।
कुंभ राशि वाले जातकों का स्वभाव एकदम मध्यम रहने वाला है और आपके स्वभाव में, चरित्र में दीनता प्रकट होगी, अच्छाइयां भी होंगी, लेकिन आप दूसरे के कष्ट को नहीं देख सकते। दूसरे के दुख को आप अपना दुख समझ करके उसकी मदद करेंगे। कुंभ राशि वाले जातकों का स्वभाव मध्यम होने के साथ साथ थोड़ा ही अपने जीवन के प्रति लालायित होगा, इच्छित होगा, अपने कार्यों के लिए वशीभूत होंगे। और इसी के साथ साथ बात करते हैं व्यवसाय की, नौकरी की, व्यापार की, धन आगमन की। तो ये चीज जो कुंभ राशि वाले जातकों को है, ये इस साल आपकी बहुत अच्छी है। धन आगमन के रास्ते अकस्मात आपके खुलेंगे। आने वाले जो समय है आपके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन वो प्रकृति जो आप प्राप्त करना चाहते हैं उससे आप वंचित रहेंगे। प्रवृत्ति आपकी वही रहेगी, उन्नति आप करेंगे लेकिन बहुत ज्यादा उन्नति आप नहीं कर सकते। तो इसके साथ साथ जो लाभ आपको प्राप्त होना चाहिए था वो ना होकर के थोड़ा कम रह जाएगा, लेकिन लाभ अवश्य होगा। कुंभ राशि वाले जातकों का व्यापारिक क्षेत्र बहुत अच्छा रहेगा, अर्थात उसमें निराशा नहीं रहेगी, आशा के बादल हमेशा रहेंगे, निराशा आपसे बहुत दूर चली जाएगी। लेकिन ध्यान रखें, शत्रुओं का बड़प्पन होगा, बड़ा होंगे, शत्रु बढ़ेंगे आपके, और शत्रु बढ़ने पर आपको मानसिक चिंता सता सकती है, क्योंकि शत्रु आपके षड्यंत्र रचेंगे और उस षड्यंत्र में अगर आप फंसेंगे तो आपको नुकसान उठाना पड़ेगा। तो यही कारण है कि शत्रुओं से बचें, ध्यान दें। जीवन में 3 से 4 शत्रु हमेशा आपके 2023 में बने रहेंगे, 3 से 4। और अधिक विश्वास आप किसी पर करेंगे तो वहां से आपको धोखा मिलने का आसार है। आप नौकरी जहां करते हैं, प्रमोशन की लालसा आपके मन में है, तो इस समय 2023 में आपका प्रमोशन नहीं होगा।
2023 के लास्ट में या 24 के प्रारंभ में होने की संभावना है, लेकिन अभी आपका प्रमोशन का कोई भी योग नहीं बन पा रहा है। लेकिन नौकरी में इज्जत, मान, सम्मान, प्रतिष्ठा वो आपकी बढ़ने वाली है। कैरियर में सुविधाजनक विचार आपके बनेंगे। कई कार्य ऐसे होते हैं जिन कार्यों को साथ में रखकर हम आगे बढ़ें, लेकिन फिर भी हम उन कार्यों को कर नहीं पाते। कारण क्या है? कारण है ग्रहों की युति। ग्रह किस अवस्था में है? वक्रीय तो नहीं, मार्गी हैं, वक्री हैं, या ग्रह अपनी स्थिति पर ठीक हैं, अपने घर में है, मित्र के घर में है, मारक के स्वामी हैं, कारक के स्वामी हैं। सभी बातों का विशेष ध्यान रखें। मित्रों से सावधान अवश्य रहें, क्योंकि मित्र भी आपको धोखा दे सकते हैं। वैसे आपका कोई कुछ बिगाड़ेगा नहीं, धोखा आपको मिलेगा, लेकिन कुछ समय के बाद आप उसी लाइन पर आ जाएंगे और आपका मकसद जो है वो आपको प्राप्त होगा। बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव बना रहेगा, लेकिन यात्रा बिल्कुल ना करें। अगर आपको कहीं जाना है, यात्रा करनी है, जरूरी है, तो घर से गुड़ या दही खा करके ही आप आगे यात्रा करें। अगर इसके अलावा आप यात्रा करेंगे तो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। धार्मिक कार्यों की प्रवृत्ति को बढ़ाएं। इस समय आपके धार्मिक कार्यों की प्रवृत्ति कमजोर थी, लेकिन अब 2023 में धार्मिक कार्यों की प्रवृत्ति को बढ़ाएं। मंदिर प्रतिदिन जाएंगे तो आपको लाभ मिलेगा। शनि भगवान की पूजा करें, उससे भी आपको लाभ मिलेगा। आपका स्वास्थ्य जो उतार चढ़ाव से ग्रसित है, अर्थात बीमारियों से ग्रसित है, वो ठीक होगा। वर्ष के मध्य में आपको एक लाभ होने वाला है और ये लाभ आपको मई से लेकर जून के महीने के बीच में हो सकता है या अगस्त सितंबर के बीच में हो सकता है। और ये लाभ क्या है? ये प्रॉपर्टी का लाभ है। आप सोच रहे होंगे अपना मकान खरीदना है, मकान बनाना है या प्रॉपर्टी जगह खरीदनी है, तो वो योग आपके अब बन रहे हैं। 2023 में आपका मकान का सपना पूरा होगा। आपका खुद का मकान बनने की संभावना पूर्ण होगी।
आप अपने मकान में निवास करेंगे, वाहन आदि का सुख आपको मिलेगा। आपकी इच्छा वाहन खरीदने की है, अब तक नहीं खरीद पा रहे होंगे तो अब आप वाहन खरीद सकते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था कि 2023 आपके लिए मध्यम है, लेकिन बुरी नहीं है। अच्छाइयों की तरफ अधिक है, बुराई की तरफ कम है। और बुराई सिर्फ मित्रों के और शत्रुओं के षड्यंत्र की है, उससे बचे रहोगे तो आपका जीवन, आपकी प्रगति को कोई नहीं रोक सकता। समाज में बहुत अच्छी मान प्रतिष्ठा बनाकर आप अपने जीवन को यापन करेंगे। संतान सुख की प्राप्ति होगी, मन इच्छित कार्य पूरे होंगे। कुंभ राशि वाले जातक अपने जीवन में कई प्रकार की ऐसी भावनाएं लेकर हैं जो अभी तक आपकी पूरी नहीं हुई, वो 2023 में निश्चित रूप से पूरी होने की संभावना है। 2023 आपके लिए थोड़ा कष्टकारी है, लेकिन कहते हैं ना 70% अच्छा है, 30% आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। सुयोग 70%, कुयोग 30%। और इसी के साथ आप जब आगे बढ़ते हैं तो आपको लाभ मिलेगा, संतान सुख आपको प्राप्त होगा। जो बच्चे कुंभ राशि के हैं और वो विवाह के लिए योग्य हैं, उम्र हो चुकी है, रिश्ते बन नहीं पा रहे हैं, लोग आते हैं देख के चले जाते हैं, रिश्ता हो नहीं रहा है, बहुत बड़ी समस्या, रिश्ते को लेके मन में टेंशन है, तो अब उस चिंता को बिल्कुल दूर कर दीजिए, भुला दीजिए। 2023 में आपका रिश्ता पक्का हो जाएगा, 100% हो जाएगा। कुंभ राशि वाले जातकों को जो योग्य बालक हैं, पढ़ाई के क्षेत्र में, नौकरी के लिए एग्जाम दे रहे हैं, इंटरव्यू दे रहे हैं, उनके लिए भी बहुत अच्छा समय है। थोड़ा सा मन लगाकर पढ़िए, आगे बढ़िए, आपकी सफलता आपकी राह देख रही है। कर्म को विधिवत बनाइए, कर्म को करना प्रारंभ कीजिए, कर्म पर ध्यान दीजिए। देश विदेश भ्रमण के योग भी आपके बन रहे हैं।
विदेश भी आप जा सकते हैं। जो व्यक्ति सोचते हैं मुझे विदेश जाना है, तो ये समय आपके लिए विदेश के लिए बहुत अच्छा समय है। आप विदेश गमन कर सकते हैं, स्थायी रूप से वहां निवास कर सकते हैं। ऐसा संयोग आपका बन रहा है। कुंभ राशि वाले जातकों के लिए समय समय पर उतार चढ़ाव का जो मकसद बना हुआ है वो एक बहुत ही दयनीय तो है ही, लेकिन उसमें क्रूरता नहीं है, मधुरता है। उस मधुरता को साथ में लीजिए, व्यवहार में उतारिए, आपके कार्य निश्चित सफल होंगे। कुंभ राशि वाले जातकों का गृह कलेश शांत होगा, परिवार में सामंजस्य बढ़ेगा, पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी और बड़ों का सम्मान बढ़ेगा। माता पिता की सेवा करते रहें, गौ ब्राह्मण की सेवा करें, आपका सभी कार्य सफल होंगे। कुंभ राशि वाले जातक शनिवार के शनिवार भगवान शनि की पूजा अवश्य करें। सरसों के तेल की जोत जलाएं, काले वस्त्र पहने, काले वस्त्र शनि देव को अर्पण करें। किसी को दान ना करें, दान करने से ग्रह कमजोर होता है और पूजा करने से ग्रह मजबूत होता है। तो हमें अपने ग्रह स्वामी को मजबूत करना है। कुंभ का स्वामी शनि है और हमें शनि को मजबूत करना है, जिससे आपके कार्य में प्रगति हो, आपके कार्यों में संपन्नता हो और जीवन में मधुरता। जब जीवन में मधुरता होगी तो आपका जीवन सुदृढ़ होगा, मजबूत होगा। और ये समय कुंभ राशि वाले जातकों के लिए विशेष उत्तम समय है। आप अपने जीवन में एक चीज निष्ठावान बनकर के उतारिए कि 2023 में आपको क्या नहीं करना है, ये सुन लीजिएगा। सबसे पहले 2023 में बेजुबान जो पशु हैं, पक्षी हैं, जानवर हैं, बेजुबान जो बोल नहीं सकते, उनको प्रताड़ित नहीं करना। अगर आप उनको प्रताड़ित करेंगे तो आपके जीवन की जो भलाई है वो क्रूरता में बदल जाएंगी और आपकी राशि का कष्ट आपको प्राप्त हो जाएगा। बेजुबान जो पशु पक्षी जानवर हैं उनके लिए आप उनकी सेवा करें, उनकी मदद करें, कुछ खाने को दें।
आपको निश्चित लाभ मिलेगा। शनिवार के दिन काले कुत्ते को एक रोटी सरसों के तेल की एक बूंद से चुपड़ करके, एक ही बूंद डालना बीच में, जो वो सिक्के के बराबर होती है, और उसके लिए वो अपने जीवन में जैसे ही आप डाल देंगे और उसे काले कुत्ते को खिला दीजिए, उससे आप 5 पापों से बचते हैं। जो 5 पाप हम प्रतिदिन करते हैं उन 5 पापों से हम बच जाएंगे। ध्यान रखना, इन्हीं सभी समस्याओं को आप दूर कर सकते हैं और अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। मीन राशि हमारे जीवन में क्या प्रभाव डाल रही है, 2023 में मीन राशि के जातक क्या फल प्राप्त करेंगे? हर व्यक्ति के मन में एक प्रश्न तो रहता ही है, चाहे वो मैं हूं या आप हो, एक प्रश्न हमेशा बना रहता है। वो प्रश्न क्या है कि हमारा अगला वर्ष कैसा होगा, अगला समय कैसा होगा, हम कुछ कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। मन में ये सोच बनी रहती है। हर व्यक्ति का प्रश्न है। हमारे पास कॉल आते हैं, लोग बोलते हैं गुरुजी हम क्या करें, इस उपाय को करने से हमारा ये कार्य हो जाएगा, जो आपने उपाय बताया है या जो आपने मंत्र बताया है, इस मंत्र के अगर हम माला जप करें तो क्या हमें लाभ मिलेगा? ऐसे प्रश्न बहुत आते हैं। हमारी राशि कैसी है, कैसा हमारा जीवन व्यापन होगा, कोई कष्ट है वो दूर होगा या नहीं होगा, ऐसे प्रश्न भी बहुत आते हैं। तो आप लोगों के साथ भी अगर ऐसी समस्या है, किसी भी प्रकार की समस्या, तो आपके जो दिए हुए नंबर हैं इन पर आप कॉल करके हमसे जान सकते हैं, मिल सकते हैं। अगर आप हमसे मिलना चाहते हैं तो मिल भी सकते हैं। फोन पे जानकारी लेना चाहते हैं तो इन पर कॉल करें और जानकारी ले लें, जिससे हम आपको संतोषजनक, आपको पूरा आपकी राशि का, आपकी कुंडली के माध्यम से जीवन का वृत्तांत बता सकें कि आप ऐसा कर्म करें, ऐसा ना करें। यही कारण है कि आप लोगों का प्रेम जो हमें मिलता है, इसी के कारण आप लोगों के कष्टों को हरने की सामर्थ्य परमपिता परमात्मा की है, हमारी नहीं है। लेकिन हम लोग उन्होंने निमित्त बना रखे हैं। हम आपकी अर्जी प्रभु के चरणों में लगाते हैं, करने वाला परमात्मा है, हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी आज जो हम बात कर रहे हैं वो मीन राशि को लेकर बात कर रहे हैं कि मीन राशि 2023 में कैसी रहने वाली है, मीन राशि का सानिध्य क्या है। तो देखिए, मीन राशि वाले जातक, आपका स्वामी गुरु हैं और गुरु बहुत ही अच्छी प्रकृति पर इस समय विराजमान है।
तो मान लीजिए आपकी पद अवश्य बढ़ेगा, मान प्रतिष्ठा सम्मान आपका बढ़ेगा, राजनीति में आपका ऊंचा पद प्राप्त हो सकता है, उच्च अधिकारियों का सहयोग मिलेगा, न्यायालय में, कोर्ट कचहरी में, आप किसी भी क्षेत्र में ऐसे जाएंगे, आपका कोई केस चल रहा है, उसमें आपको प्राप्ति उपलब्ध होगी, विजय उपलब्ध होगी। और इसी के साथ बात करेंगे आपके व्यवहार की। मीन राशि वाले जातकों का जो व्यवहार है वो इस समय बहुत अच्छा रहने वाला है, मधुर रहने वाला है और इसी मधुर व्यवहार के कारण आप अपने कार्यों में विजय प्राप्त करेंगे, उपलब्धि प्राप्त करेंगे। आपके जीवन में मधुरता बनी रहेगी और चार लोग आपकी बात को ध्यान से सुनेंगे। आपके व्यवहार में पुष्प वर्षा होगी। बहुत सुंदर व्यवहार आपका 2023 में रहने वाला है। आपको क्रोध आने की चेष्टा ही नहीं करेगा। आपका ये साल बहुत अच्छा है, लेकिन इस वर्ष के ध्यान रखना, अप्रैल का महीना आपको थोड़ा सजगता से रहना है। अप्रैल के महीने में आपको क्रोध भी आ सकता है, अमंगल कार्य भी आप कर सकते हैं, तो अमंगल कार्यों से बचना। अमंगल कार्य से आप बचे गए तो आपका जीवन सफल हो जाएगा। आपका व्यवहार बहुत उत्तम है। व्यवहारशील व्यक्ति मीन राशि के जातक 2023 में बनेंगे। 2023 आपके लिए बहुत उत्तम वर्ष बनने वाला है। बात करेंगे व्यापार की, तो जो व्यापार आप करते हैं उस व्यापार में आपके लिए बहुत उन्नति, प्रगति, उत्थान मिलने वाला है। और इस समय आप अगर सलाहकार की पोस्ट पर हैं नौकरी के क्षेत्र में, या आप टीचर हैं, या आप वकील हैं, जज हैं, तो उसके लिए और चार चांद लगने वाले हैं। आपका प्रमोशन हो सकता है। आप और अच्छी सलाह लेने के लिए आप किसी राजा के मंत्री बन सकते हैं, क्योंकि आपकी सामर्थ्य, सोचने समझने की शक्ति बहुत प्रबल रहने वाली है।
याददाश्त आपकी बहुत अच्छी रहेगी। व्यापार क्षेत्र में बहुत प्रगति प्राप्त करेंगे, उन्नति प्राप्त करेंगे। पूरा वर्ष आपके लिए उत्तम है। 2023 आपके लिए अति उत्तम वर्ष बनकर के आ रहा है। समझ लीजिए, मां लक्ष्मी की कृपा सदा आप पर बरसेगी। मां लक्ष्मी का सहयोग सदा आप पर बरसेगा। हमेशा मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। नौकरी करने वाले जातकों को, जो मीन राशि के जातक हैं और नौकरी करते हैं, नौकरी में सीनियर लोग आपका सम्मान करेंगे, जूनियर लोग आपका सम्मान करेंगे। जिस पद पर आप कार्यरत हैं उस पद की गरिमा को बनाए रखेंगे आप। आपकी मान प्रतिष्ठा में यहां भी वृद्धि होगी। हर व्यक्ति आपसे सलाह लेने की कोशिश करेगा। आप उनके मार्गदर्शक बनने की उम्मीद बन रही है। 2023 में मीन राशि वाले जातक अपने प्रत्येक कार्य में सफलता प्राप्त करेंगे। बात करते हैं स्वास्थ्य की। 2022 में 23 में आपका स्वास्थ्य कैसा रहने वाला है? 2023 का आपका स्वास्थ्यिक जो जीवन है वो कैसा है? तो देखिए, आपके स्वास्थ्य में कोई परेशानी नहीं है, लेकिन आपके माता पिता के स्वास्थ्य में परेशानी बढ़ सकती है। इससे आपको चिंतित होना पड़ सकता है। स्वास्थ्य की अगर हम बात करें तो आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, कोई परेशानी बीमारी नहीं होगी, लेकिन आपकी चिंता बढ़ेगी माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर या घर में किसी व्यक्ति के स्वास्थ्य को लेकर आपकी चिंता अग्रसर होगी, बढ़ेगी। कोई ना कोई व्यक्ति आपके घर में बीमार होगा, उस हिसाब से बढ़ सकती है, लेकिन आपका स्वास्थ्य एकदम ठीक रहेगा, संपुष्ट रहेगा, मजबूत रहेगा। आप स्वास्थ्य के लिए खान पान पर विशेष ध्यान दें, दौड़ धूप कम करें, माता पिता का ध्यान रखें, उनके खान पान का ध्यान रखें, तो फिर आपका जीवन सुखमय हो सकता है और सुख में आपका जीवन बदल सकता है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो आपके सांसारिक जो प्रेम है वो आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। गृह कलेश नहीं रहेगा।
अब तक अगर चला भी होगा तो अब आपका गृह कलेश शांत हो जाएगा। पति पत्नी में जो अनबन चल रही थी वो उसका भी एंड आ गया, वो भी खत्म। अब आप दोनों में मधुरता रहेगी, प्रेम बनेगा। और जिन जातकों का विवाह नहीं हुआ है, विवाह के लिए उनकी उम्र है, तो 2023 में आपका विवाह होने की पूर्ण संभावना है, पूर्ण संभावना, आपका विवाह अवश्य होगा। विवाह के लिए सक्षम अच्छे आपके दाम्पत्य जो जोड़ी बनेगी, जो आपकी पति या पत्नी बनेगी, वो आपका बहुत अच्छा आपका जीवन साथी होगा, क्योंकि इस समय मांगलिक उत्सव आपके घर में बने रहेंगे। धार्मिक कार्यों में आपको यात्रा करनी पड़ सकती है और आपकी यात्रा आगे इस समय देखिए, पहले जो यात्रा आप करेंगे उसमें थोड़ा रुकावटें आ सकती हैं, लेकिन आगे चल के वर्ष के अंत में या वर्ष के मध्य से अंत तक आपकी यात्रा सुमंगल रहेंगी। और ये सभी यात्राएं आपकी मंगलोत्सव कार्यों के लिए या धार्मिक कार्यों के लिए ही होंगी। सभी कार्यों में आप अपने जीवन को सक्षम बना सकते हैं, कर सकते हैं और यही वृत्तांत आप अपने जीवन में घोल सकते हैं। इसी के साथ साथ संतान सुख की बात करते हैं। संतान सुख आपके जीवन में आने वाला है, क्योंकि गुरु की पूर्ण कृपा आपके पास है, गुरु ग्रह का पूर्ण कृपा आपके ऊपर है, मां लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर है। तो इस समय आपके घर में संतान सुख आने वाला है। संतान की जिनको इच्छा है उनके यहां संतान प्राप्त होगी। लेकिन जिनके घर में संतान है उनके स्वभाव में क्रूरता आ जाएगी, ये ध्यान रखना। संतान के स्वभाव में क्रूरता आएगी और उसके द्वारा आपके मन में थोड़ा सा चिंतन बढ़ सकता है, लेकिन चिंता मत बढ़ाइए, चिंता का त्याग कीजिए, चिंतन को बढ़ाइए। चिंता हटी चिंतन बढ़ा तो आपके जीवन में बहुत खुशियां आएंगी। वाहन आदि का सुख मिलेगा। प्रॉपर्टी का लेन देन अगर आप करना चाहते हैं तो खुशी से करें। क्रय विक्रय आप करना चाहते हैं खुशी से करें। ये समय इसके लिए बहुत उत्तम समय है।
मीन राशि वाले जातक तीन चीजों का विशेष ध्यान रखें और अगर ये उपाय तीन जो मैं बता रहा हूं ये अगर आपने किए तो आपको कोई नहीं रोक सकता, आपकी उपलब्धियों को कोई नहीं रोक सकता। ये तीन उपाय कौन कौन से हैं सुन लीजिएगा। एक तो शनिवार के दिन काले कुत्ते को रोटी खिलाएं। काला अगर ना भी मिले तो किसी भी कुत्ते को रोटी दें, लेकिन रोटी दें। सुबह गाय को रोटी अवश्य दें प्रतिदिन। गुरुवार के दिन केले के पेड़ की पूजा करें। भगवान विष्णु का पूजन करने के बाद ब्राह्मणों का सम्मान करें। और रविवार के रविवार अगर आप 5 या 7 रविवार कर सकते हैं तो अति उत्तम बात है, अगर नहीं कर सकते तो एक रविवार अपने जीवन में, मैं आपको बता रहा हूं 2023 में एक रविवार आप किसी गरीब को भोजन करा दीजिए भरपेट। किसी भी गरीब को आप भरपेट भोजन कराएंगे तो उससे आपके पितृ प्रसन्न होंगे। पितृ प्रसन्न होंगे तो शनिदेव, गुरु, सारे ग्रह प्रसन्न होंगे और फिर आपकी जो समस्याएं हैं उनको पल में मिट जाएंगी और कोई भी व्यवधान आपके शुभ कार्यों में नहीं आएगा, आपके मंगल कार्यों में नहीं आएगा। इन 3-4 चीजों को आप करें और 3 चीज 2023 में भूल कर भी ना करें। मदिरापान बिल्कुल मत करना, अगर करेंगे तो गुरु नाराज होंगे और गुरु नाराज हो गए तो आपको कोई नहीं बचा पाएगा। मदिरापान बिल्कुल ना करें, मांस भक्षण बिल्कुल ना करें। और तीसरा, झूठ का त्याग कर दें, झूठ ना बोलें। इन 3 चीजों को अगर आपने छोड़ दिया तो आपके जीवन में चमकते सितारे अपने आप प्रफुल्लित हो जाएंगे। जो रुकावटें अब तक थी वो दूर हो जाएंगी। चाहे कोई कितना भी षड्यंत्र रच ले, मीन राशि वाले जातकों के ऊपर कोई आपको रोक नहीं पाएगा। लेकिन उपायों के साथ और इन परहेजों के साथ आप आगे बढ़ें, आपका जीवन मंगलमय होगा। अब मुझे दीजिए इजाजत। राधे राधे।